गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि fitness का सारा update सबसे पहले हमारे YouTube channel Singh fitness era पे मिलेगा। तो मैं मनीष सिंह एंड आप लोग देख रहे हो Singh Fitness Era. तो आज मैं fitness इंडस्ट्री से बहुत सारा update लेकर आया, तो फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का सबसे पहला सबसे बड़ा update है वो है मनोज पाटिल की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी वो एक ब्रांड से लाइक मसल जो मसल बिग मसल का न्यूट्रिशन जो है उसको उन्होंने अभी छोड़ा था उस ब्रांड को। बहुत सारा कंट्रोवर्सी हुआ था जिसके वजह से now he will like join another. तो आप एक हमारा नेक्स्ट update है वो है I F B B pro super Sam की तरफ से। तो गाइस देख सकते हो ये इनका करंट कंडीशन है। कंडीशनिंग की बात करेंगे तो रियली बताऊं बहुत इंप्रेसिव लग रहे हैं और ऐसा नहीं लग रहा है कि यार दस दिन इन्होंने बैक वर्कआउट छोड़कर बहुत अच्छा देख सकते हो। फाइबर इनके जो शोल्डर में जो इनका हमेशा लाइक दिखता है और बहुत ही ज़्यादा राउंड वैली इनके शोल्डर में दिखता है and conditioning on the point लग रहा है। तो let's see guys, अभी दो बार दो प्रो शो में इन्होंने बहुत अच्छा करा जिसमें इनका जो है प्लेसिंग भी अच्छा खासा फाइव फिफ्थ रहा। तो let's see in upcoming time देखते हैं और इनसे बहुत उम्मीद है, मेरे को लगता है ये बहुत जल्द क्वालिफाई करेंगे ओलंपिया के। वैसे कंडीशनिंग ऑन the point लग रहा। तो let's see guys, देखते हैं क्या ये ऑफ सीजन लेते हैं या फिर ये ऑन में ही रहकर ये कुछ अच्छा करते हैं। बाय the way आप लोग बताना जो इनका फिजिक दिख रहा है इसमें वो आप लोग को कैसा लगा। हमारा नेक्स्ट update है वो है सुंदरम की तरफ से। तो देख सकते हो उन्होंने अपना एक करंट कंडीशन शेयर करा। कंडीशनिंग देखो बहुत ही नेक्स्ट लेवल लग रहा है, बॉडी में इनका जो हार्डनेस बहुत अच्छा खासा दिख रहा है गाइस। एंड आप देख सकते हो वेस्ट और शोल्डर का जो रेशियो है वो भी बहुत अच्छा खासा दिख रहा है। बॉडी बिल्कुल वी टेपर और वेंस देख सकते हो आर्म्स में बहुत ज्यादा पॉपअप कर रहा है। लाइक ओवरऑल कंडीशनिंग बहुत नेक्स्ट लेवल का है। Let's see guys, देखते हैं क्या होता है इन अपकमिंग टाइम। और इन बार तो ये पूरे प्रो कार्ड के दावेदार थे, बट let's see कोई बात नहीं, नेक्स्ट टाइम मे भी इनको ज़रूर प्रो कार्ड मिलेगा क्योंकि इनका जो कंडीशनिंग है ना वो बहुत टॉप बहुत अच्छे तरीके से पिक विक हिट करते हैं। बाय the way condition देखकर आप लोग comment करके बता ही सकते हो कि इनका फिजिक आप लोग को कैसा लगा। तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है जुनैद कालीवाला की तरफ से। तो उन्होंने अपना एक करंट फिजिक update शेयर करा एंड देख सकते हो। वैसे मेरे को नहीं पता चलता यार ये ऑफ the stage तो बहुत अच्छा दिखते हैं, बट ऑन the stage इनका कंडीशन जिस लेवल का होना चाहिए था और जिस लेवल का ये ऑफ the stage दिखते हैं वैसे तो नहीं दिख रहे थे। आप लोग को अच्छा इसमें क्या लगता है, आप देख सकते हो ये इनका करंट कंडीशन है। देख सकते हो मिड सेक्शन भी बहुत शार्प लग रहा, चेस्ट में देख सकते हो अच्छा खासा मसल मास भी दिख रहा, शोल्डर में राउंडनेस भी दिख रहा, आर्म्स का साइज भी अच्छा खासा दिख रहा, मतलब ऑन the point लग रहा है एवरीथिंग। बट इनका I think don't पता नहीं क्या इनको शो में क्या होता है, लाइक अच्छे तरीके से पिक भी लास्ट टाइम अच्छे से हिट नहीं कर पाते I think, जिसके वजह से इनका जो कंडीशनिंग होता है ख़राब हो जाता है। तो कहीं ना कहीं ये लास्ट गलती से कुछ सीखा होगा और इन अपकमिंग टाइम ये अच्छा करेंगे, उस गलती पे काम करेंगे। बाय the way आप लोग बताना इनका फिजिक आप लोग को कैसा लगा। नेक्स्ट update है वो है जीजो जॉन की तरफ से। तो उन्होंने अपना करंट कंडीशन शेयर करा, ऑफ सीजन का कंडीशनिंग देख सकते हो, ऐसा नहीं लग रहा है ये ऑफ सीजन में, ये लग रहा है जैसे ऑन सीजन में। बिल्कुल चेस्ट में देख सकते हो फाइट साइड चेस्ट का ये पोजिंग कर रखे हैं जिसमें देख सकते हो बहुत ही फाइबर अच्छा खासा दिख रहा। एंड सेपरेशन हैमस्ट्रिंग में देख सकते हो, काफ्स में देख सकते हो कितना ज्यादा वेंस पॉपअप कर रहा है, मतलब कंडीशनिंग ऑन the point. ऐसा नहीं लग रहा कि इनका बॉडी का फैट परसेंट बहुत ज्यादा है, मेरे को लग रहा है सिंगल डिजिट में, जिसकी वजह से इतना अच्छा खासा फाइबर दिख रहा है। Let's see guys, देखते हैं इस बार क्या होता है। वैसे इस बार तो इनसे जो उम्मीद करा था वो उस, उस लेवल का स्टेज पे उनका कंडीशनिंग नहीं लग रहा था, बट इन अपकमिंग टाइम जरूर ये बहुत अच्छा करने वाले। Let's say guys और ऑल द बेस्ट हो जी जो जोन, आप सभी लोग जरूर लिखें। जो हमारा नेक्स्ट update है वो है Bilal Ali की तरफ से। तो देख सकते हो उन्होंने भी अपना करंट कंडीशन शेयर करा और कंडीशनिंग की बात करेंगे तो रियली बहुत इंप्रेसिव लग रही है गाइस। एंड आप देख सकते हो ओब्लिक सेक्शन में ऐसे शार्पनेस दिख रहा, लाइनिंग एक एक लाइनिंग दिख रहा। एंड आप थोड़ा साइड लुक से भी देख सकते हो जो इनका डेल्टॉइड्स है ना वो बहुत ही ज़्यादा अलग दिख रहा, बहुत ही ज़्यादा राउंड वैली दिख रहा। तो बहुत अच्छा करने वाले हैं, जैसा कि इन्होंने बोला कि इस बार ये टॉप टेन में क्रैक करना चाहते हैं उन्होंने ओलंपिया। Let's see guys देखते हैं, क्योंकि मुंबई वाले शो में हम लोग Bhuwan Chauhan Vs Bilal Ali कर रहे थे, बट ये राइवलरी यहाँ पे तो नहीं हुआ, बट ओलंपिया में तो हंड्रेड टेन परसेंट होने वाला है Bhuwan Chauhan Vs Bilal Ali. Let's see guys देखते हैं किनका कितना बढ़िया पैकेज होता है जो भी है। आप लोग बताना ये कंडीशन देखकर आप लोग को क्या लगता है कि ये, ये भुवन चौहान को बीट कर पाएंगे on the stage of Olympia या फिर नहीं, जो भी सोचते हो comment करके जरूर बताना। जो हमारा नेक्स्ट update है वो है लवप्रीत की तरफ से। तो उन्होंने कुछ आप लोग के लिए टिप्स बताया शोल्डर। वैसे देखो इस वीडियो शेयर करने का मकसद बस इतना है कि देखो अभी इन्होंने रिसेंटली प्रो कार्ड जीता है और रियली बताऊं बहुत इंप्रेसिव लग रहे थे ऑन the stage. तो आप लोग को इनका जो टिप्स है वो आप लोग के लिए कुछ ना कुछ जरूर बेनिफिट होगा, तो आप इस वीडियो को देखना एंड आप लोग लवप्रीत के बारे में क्या सोचते हो आप लोग comment करके जरूर बताना।
ਰੇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਇਫੈਕਟਿਵਲੀ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹਦੀ ਬਹੁਤ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਇਹਨੂੰ ਲਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਓ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਡਿਫਰੈਂਸ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰੈਸ 'ਚ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਹਲਕੇ ਜੇ ਆਪਣੇ ਲੇਟਰਲ ਹੈਡ ਨੂੰ ਚੱਕ ਲੈਣਾ ਲੇਟਰਲ ਰੇਸ ਲਾਉਣ ਲੱਗੇ, then do it. ਐਦਾਂ ਲਾਓ, ਐ ਨਾ ਲਾਓ, ਐ ਡਿੱਗੇ ਹੋਏ ਸ਼ੋਲਡਰਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੋਲਡਰ ਹਲਕੇ ਜਿਹੇ ਚੱਕ ਕੇ then do it.
तो गाइस जो हमारा नेक्स्ट update है वो है ब्रियोन की तरफ से। तो देख सकते हो उन्होंने अपना फुल पोजिंग रूटीन शेयर करा एंड आप लोग देख सकते हो कंडीशनिंग ऑन द पॉइंट लग रहा। और इनके सबसे बड़ी बात है ना, देखो क्रिश्मन भी कॉम्पीट करते हैं क्लासिक फिजिक में, ये भी कॉम्पीट करते हैं, तो इस बार कहीं ना कहीं टक्कर जरूर देंगे। बट गाइस देखो क्या है, उन, उनके पास थोड़ा साइज ज़्यादा है और कहीं ना कहीं वो मसल मास भी बहुत अच्छा, कंडीशनिंग भी उनका बहुत टॉप नॉच है। वैसे कंडीशनिंग इनका भी बहुत नेक्स्ट लेवल कराता है। एंड देख सकते हो मेरे को क्या लगता है इनके बॉडी में जो मसल मैच्योरिटी है ना बहुत ही ज़्यादा है और इंप्रेसिव लगते हैं ऑन the stage. तो लेट्स इस बार क्या होता है। वैसे पोजिंग तो ये बहुत ही कमाल का कर रहे हैं, आप लोग देख सकते हो पोजिंग बहुत खतरनाक है। क्वाड्स देख सकते हो, हैमस्ट्रिंग में सेपरेशन देख सकते हो, बैक में देख सकते हो, अच्छा खासा थिकनेस दिख रहा, मसल मास दिख रहा। बट देखते हैं इस बार क्या होता है। आप लोग बताना इनका जो पोजिंग है वो आप लोग को कैसा लगा। जो हमारा नेक्स्ट update है वो है एंड्री फार्गुसन की तरफ से। तो देख सकते हो उन्होंने अपना करंट कंडीशन शेयर करा। एंड मैं पहले बता दूं कि वो डेटोना प्रो में कॉम्पीट करने वाले हैं। अभी तक वैसे ये क्वालिफाई नहीं किए हैं, बट अब भी देखते हैं डेटोना प्रो में किस तरीके से परफॉर्मेंस करते हैं और क्या क्वालिफाई करते हैं। वैसे क्वालिफाई तो हंड्रेड परसेंट करेंगे। वैसे कंडीशनिंग देखो बहुत नेक्स्ट लेवल का लग रहा है गाइस। और रियली बताऊं इस बार ये कुछ बड़ा धमाका करेंगे, मतलब इनका जो प्लेसिंग था as a comparison to last year, तो ये बहुत अच्छा करने वाले हैं। और इस बार 19-20 का टक्कर होने वाला है ब्रेंडन हेंड्रिक्सन के साथ, क्योंकि कंडीशनिंग बहुत ही टॉप नॉच लेवल का लग रहा एंड हम लोग को देखना होता है, क्योंकि पता है इनके अंदर बॉडी के अंदर मसल मैच्योरिटी, हार्डनेस बहुत ही ज़्यादा पॉपअप रहता है एंड जो एक डिफिनेशन होता है बॉडी का प्रोपोर्शनल होता है वो लक्की लिवर एंड्रू फर्गूसन में बहुत अच्छा दिखता है। बशर्ते ये बस ड्रिंक वगैरह करके ऑन the stage आ जाते हैं, जिसकी वजह से पोजिंग में कहीं ना कहीं गलती करते हैं, खुद को represent नहीं कर पाते, तो इनका जो प्लेसिंग होता है वो अच्छा नहीं होता है। बट देखते हैं इस बार कितना बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं। बाय the way guys, आज के लिए बस इतना। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।